नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल में 2025 पदों पर निकली भर्ती। Jharkhand में 2025 पदों पर नियुक्ति होगी। इसके लिए Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का विज्ञापन जारी कर दिया है। इसके तहत नियमित पदों पर 2017 और बैकलॉग के 8 पदों पर बहाली होगी। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 20 जून से 19 जुलाई तक भरे जाएंगे। वहीं 21 जुलाई तक परीक्षा शुल्क का भुगतान किया जा सकेगा, जबकि फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने की अंतिम तिथि 23 जुलाई तय की गई है। वहीं 25 से 27 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में अभ्यर्थी अपना नाम, जन्मतिथि, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर छोड़कर किसी भी अशुद्धि जानकारी को संशोधित कर सकेंगे। वहीं परीक्षा के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 21 वर्ष रखी गई है और इसकी गणना 1 अगस्त 2023 से होगी, जबकि अधिकतम उम्र सीमा की गणना 1 अगस्त 2019 से तय होगी। बता दें, इनमें सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के आठ सौ तिरसठ पद, कनीय सचिवालय सहायक के 335, श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी के एक सौ बयासी, प्लानिंग असिस्टेंट के 5, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी के एक सौ पंचानवे, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के दो सौ बावन, अंचल निरीक्षक के एक सौ पचासी और बैकलॉग पद में कनीय सचिवालय सहायक के 8 पद शामिल हैं। Jharkhand में तापमान उनचालीस से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच बना हुआ है। कई जिले में लू चल रही है। वहीं Ranchi स्थित मौसम केंद्र लगातार लू को लेकर अलर्ट जारी कर रहा है। कल तक जहां 10 जून तक लू चलने की आशंका थी, वहीं अब मौसम विभाग ने अपडेट दिया है कि राज्य में 11 जून तक लू चलेगी। मौसम केंद्र Ranchi के मुताबिक 8 जून तक देवघर, dumka, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, जामताड़ा, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां जिले में लू की चेतावनी है। वहीं 8 और 9 को गढ़वा, पलामू, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, गुमला और सिमडेगा जिले को छोड़कर पूरे राज्य में लू चलेगी, जबकि 9 से 11 जून के लिए विभाग ने पूरे Jharkhand में लू का अलर्ट जारी किया है। Jharkhand में एमएसएमई नीति तैयार, सरकार देगी 10 करोड़ तक सब्सिडी। Jharkhand सरकार ने एमएसएमई नीति तैयार कर ली है। इसके प्रस्ताव को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंजूरी दे दी। अब वित्त व विधि विभाग की मंजूरी के लिए प्रस्ताव भेज दिया गया है। इसके बाद कैबिनेट में भेजा जाएगा। Jharkhand सरकार एमएसएमई के लिए न केवल नीति बनाई है, बल्कि इसके लिए अलग निदेशालय का भी गठन करने जा रही है। निदेशालय के गठन के प्रस्ताव को प्रशासनिक पदवर्ग समिति के मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। सरकार एमएसएमई उद्योग को 10 करोड़ रुपए तक सब्सिडी देगी। साथ ही एमएसएमई उद्योग द्वारा अपने कर्मचारियों के ईपीएफ और ईएसआई की राशि जमा करने पर सरकार प्रति कर्मचारी 1000 प्रति माह की राशि भी देगी।
शिबू सोरेन की अध्यक्षता में 10 जून को होगी Jharkhand राज्य समन्वय समिति की बैठक। Jharkhand राज्य समन्वय समिति की बैठक 10 जून को होगी। शिबू सोरेन इसके अध्यक्ष हैं। उनकी अध्यक्षता में Ranchi के मोराबादी स्थित उनके आवासीय कार्यालय में बैठक आयोजित की जाएगी। बैठक का समय ग्यारह बजे निर्धारित किया गया है। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से यह जानकारी दी गई। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन के नेतृत्व में नौ सदस्यीय Jharkhand राज्य समन्वय समिति गठित की गई है। इसके चार सदस्यों को मंत्री का दर्जा दिया गया है। शिबू सोरेन को समिति का अध्यक्ष बनाया गया, जबकि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, सरफराज अहमद, फागू बेसरा, विनोद पांडे और योगेंद्र महतो को सदस्य बनाया गया है। बाबा मंदिर पहुँचे डीसी मंजूनाथ भजंत्री। उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी मंजूनाथ भजंत्री ने बाबा बैद्यनाथ मंदिर पहुंचकर सुरक्षा व्यवस्था व विधि व्यवस्था का जायजा लिया। इस दौरान उपायुक्त ने मंदिर प्रांगण का निरीक्षण कर आगामी राजकीय श्रावणी मेला 2023 को लेकर की जाने वाली व्यवस्थाओं, श्रद्धालुओं की सुविधाओं को लेकर किए जाने वाले कार्यों, शीघ्र दर्शनम की व्यवस्था को लेकर संबंधित अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिया। उपायुक्त ने बाबा मंदिर प्रांगण, फुट ओवरब्रिज, क्यू कॉम्प्लेक्स, संस्कार मंडप एवं सभी 22 मंदिर में किए जाने वाले कार्यों को ससमय पूर्ण करने का निर्देश दिया ताकि श्रद्धालु सुलभ व सुरक्षित जलार्पण कर सके। जैक बोर्ड नौवीं का रिजल्ट जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने नौवीं कक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया है। नौवीं कक्षा में इस बार कुल संतानवे पॉइंट आठ प्रतिशत छात्र उत्तीर्ण हुए हैं। नौवीं के रिजल्ट में इस बार लड़कों ने बाजी मारी है। इस बार कुल संतानवे पॉइंट नौ जीरो प्रतिशत बच्चों ने परीक्षा पास की है, जबकि लड़कियों का पासिंग परसेंटेज संतानवे पॉइंट सात सात प्रतिशत रहा है। जैक अध्यक्ष ने परिणाम जारी करते हुए कहा है कि सभी जिलों का परिणाम बेहतर रहा। सभी 24 जिलों का परिणाम नब्बे प्रतिशत से ऊपर रहा है। वहीं अपना रिजल्ट चेक करने के लिए जैक की वेबसाइट www.jacresult.com पर जाकर चेक कर सकते हैं। लिंक के साथ वेबसाइट के होम पेज पर पहुंच सकते हैं। Jharkhand बीएड इंट्रेंस एग्जाम की मेरिट लिस्ट जारी। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद ने मंगलवार को बीएड प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। Jharkhand बीएड प्रवेश परीक्षा 13 मई को आयोजित की गई थी। पार्षद ने परिणाम जारी करते हुए मेरिट लिस्ट भी प्रकाशित कर दी है। पार्षद द्वारा जारी मेरिट लिस्ट के तहत अमन कुमार कुल 100 में से तिरासी पॉइंट सात पाँच अंक लाकर टॉप बने हैं। इन्हें पिछड़ा वर्ग कैटेगरी में भी पहला स्थान मिला है। इसके अलावा मोहम्मद बख्श मोदस्सर दूसरा और मिथिलेश कुमार सिंह को तीसरा स्थान मिला है। दोनों को क्रमशः बयासी पॉइंट पाँच और अस्सी पॉइंट दो पाँच अंक मिले हैं। वहीं चौथे और पांचवें स्थान पर क्रमशः दीपक कुमार वर्मा और विवेक कुमार सिंह रहे, जिन्हें अस्सी तथा सतहत्तर पॉइंट पाँच अंक मिले हैं।
Jharkhand में इस बार भी देरी से दस्तक देगा मानसून। पिछले साल की तरह इस बार भी Jharkhand में मानसून देरी से प्रवेश करेगा। बंगाल की खाड़ी के रास्ते केरल होते हुए मानसून देश के तटीय क्षेत्रों में प्रवेश करता है। इस बार केरल में मानसून के 4 जून तक प्रवेश करने का पूर्वानुमान था, लेकिन अब तक मानसून दूर है। आमतौर पर 1 जून तक मानसून केरल में प्रवेश कर जाता है। केरल में देरी का असर Jharkhand में भी होगा। यहाँ भी मानसून देर से दस्तक देगा। बता दें, Jharkhand में मानसून 14 से 15 जून तक प्रवेश कर जाता है, लेकिन इस बार 4 से 5 दिनों की देरी से 18 से 20 जून तक राज्य में प्रवेश करने की संभावना जताई जा रही है। इसका सीधा असर किसान पर पड़ेगा। देरी से मानसून आने के चलते बारिश सामान्य से कम होगी। पिछले वर्ष 2022 में भी छः दिनों की देरी से 18 जून को मानसून ने Jharkhand में प्रवेश किया था। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi की माने तो मानसून 18 से 20 जून तक राज्य में प्रवेश करेगा। पलामू के तिहत्तर बालू घाटों से शर्तों के साथ बालू का होगा उठाव। पलामू डीसी अंजनेयुलु दोड्डे के निर्देश पर जिले में कैटेगरी वन के तिहत्तर बालू घाटों से बालू का उठाव शुरू हो सकेगा। पंचायत स्तर पर गठित आठ सदस्यीय समिति बालू घाटों से बालू उठाव का संचालन करेगी। इसको लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। जिला खनन पदाधिकारी सभी चिन्हित घाटों की मॉनिटरिंग करेंगे। बालू उठाव के लिए कई नियम व शर्त लागू किए गए हैं। बता दें, पलामू डीसी द्वारा जिले के कैटेगरी वन के तिहत्तर बालू घाटों से बालू के उठाव को लेकर दिए गए निर्देश के बाद जिला खनन पदाधिकारी ने पत्रकारों को बताया है कि जिले भर में कुल तिहत्तर बालू घाट से कैटेगरी वन बालू का उठाव किया जाएगा। बालू उठाव को लेकर पंचायत स्तर पर आठ सदस्यीय टीम गठित की गई है, जो बालू उठाव का संचालन करेगी। वहीं बालू उठाव के लिए बनाई गई समिति की निगरानी प्रखंड स्तरीय द्वारा किया जाएगा। वहीं खनन पदाधिकारी ने बताया है कि बालू घाटों से उठाव किए गए बालू का उपयोग निजी, गैर व्यावसायिक, सामुदायिक उद्देश्य एवं सरकार द्वारा प्रायोजित कल्याणकारी योजनाओं के लिए ही होगा। मजदूर नेताओं ने श्रम विभाग के सामने किया प्रदर्शन। मंगलवार को मजदूर यूनियन और ट्रेड फेडरेशन से जुड़े लोगों ने श्रम भवन का घेराव कर अधिकारियों को ज्ञापन सौंपा। मजदूर ने चौदह सूत्री मांगों को लेकर डोरंडा चौक से श्रम भवन तक पैदल मार्च किया और केंद्र सरकार की मजदूर विरोधी नीतियों के खिलाफ नारे लगाए। धन्यवाद।